एक गांव में एक बूढ़ा प्रेमलाल अपने दोनों जवान बेटों के साथ रहता था। एक का नाम चंदन था और एक का नाम अभिजीत था। प्रेमलाल की गांव में एक चाय की दुकान थी। प्रेमलाल बहुत ही स्वादिष्ट चाय बनाता था। पूरा गांव प्रेमलाल की चाय का दीवाना था।
अरे वह क्या बात है, कितनी स्वादिष्ट और मजेदार चाय मिलती है। प्रेमलाल जी आपके यहाँ आपकी चाय पीकर तो मजा ही आ जाता है। भाई साहब, अगर सवेरे सवेरे आपकी चाय ना पियो तो पूरा दिन ऐसे ही खराब निकल जाता है। पता नहीं प्रेमलाल, आप ऐसा क्या मिलाते हो चाय में? आप जैसी चाय तो हमारे पूरे जिला में नहीं मिलती।
कुछ सालों बाद प्रेमलाल की मृत्यु हो जाती है। इसके बाद प्रेमलाल की चाय की दुकान उनके दोनों बेटे चंदन और अभिजीत चलाता है।
अरे वाह भाई चंदन, तुम्हारी चाय में तो जादू है। तुम्हारी चाय बिल्कुल प्रेमलाल जैसी ही है। कोई यह नहीं बोल सकता कि यह चाय प्रेमलाल से कम अच्छी है। ऐसा लग रहा है जैसे कि प्रेमलाल के हाथों का जादू तुम्हारे हाथों में आ गया है।
बहुत बहुत धन्यवाद चाचा, यह तो आप सबका प्यार है और मेरे पिताजी प्रेमलाल जी का आशीर्वाद है जिससे मेरे हाथों इतनी स्वादिष्ट चाय बन जाती है।
अभिजीत और चंदन दोनों एक साथ काम करते हैं, लेकिन अभिजीत को सब कुछ अकेले के नाम पर चाहिए होता है। जहां चंदन का मन बिल्कुल पानी की तरह साफ होता है, वही अभिजीत के मन में बहुत ही पाप भरा होता है और उसे चंदन से बहुत जलन होती है, क्योंकि दुकान पर चंदन की सभी लोग बहुत तारीफ करते हैं।
आखिर कब तक मैं दुकान का हिस्सा और बाकी सब कुछ चंदन के साथ बांटता रहूंगा? नहीं, मुझे जल्दी से जल्दी कुछ करना होगा। मैं अब चंदन के साथ कुछ भी बांट नहीं सकता हूं।
अभिजीत चंदन को रास्ते से हटाने के लिए योजना बनाने लगता है और एक दिन अभिजीत चंदन की चाय में नमक डाल देता है और जब ग्राहक वह चाय पीते हैं तो चाय बहुत ही खारी लगती है। इसके बाद वह ग्राहक चंदन को बहुत खरी खोटी सुनाते हैं और चंदन से कहते हैं, तू आज से चाय नहीं बना सकता। अगर तू चाय बनाएगा तो मैं कभी चाय पीने नहीं आऊंगा।
क्यों रे चंदन, तूने क्या कर दिया चाय में? तूने ऐसी कैसी चाय बनाई है? ऐसे तो हमारे सारे ग्राहक आना बंद ही हो जाएंगे।
भैया, मैंने तो रोज की तरह ही चाय बनाई थी, पता नहीं चाय में नमक कहाँ से आ गया। मेरी तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है।
अब तू दुकान से निकल जा। अब तू कभी भी दुकान में कदम नहीं रखना। तेरी इस दुकान को कोई भी जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर तू इस दुकान में रहेगा तो यह दुकान चलना बिल्कुल ही बंद हो जाएगी। क्योंकि अगर तू ऐसी नमक वाली चाय बनाएगा और ग्राहकों को पिलाएगा तो कौन आएगा दुकान में? चल अब निकल जा यहां से।
अभिजीत की बातें सुनकर चंदन दुकान से निकल गया और मुखिया जी की जमीन में काम करने लगा। मुखिया जी के यहाँ काम करने से चंदन को पैसे भी मिलते थे। इधर अभिजीत अकेला ही पूरी दुकान का मालिक बन गया और लोगों को चाय पिलाने लगा।
अरे भाई अभिजीत, कुछ भी कहो, चंदन की चाय में और तुम्हारी चाय में बहुत अंतर है भाई। चंदन की चाय बिल्कुल तुम्हारी पिता प्रेमलाल की जैसी ही बनती थी। भाई अभिजीत, अच्छी चाय बनाया करो, वरना मैं तो नहीं आऊंगा तुम्हारी चाय पीने।
अभिजीत को चंदन की तारीफ सुनना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। कोई भी चंदन की तारीफ करता था तो अभिजीत को बहुत गुस्सा आ जाता था।
ठीक है, नहीं आना मेरी दुकान में। मुझे भी तुम जैसे ग्राहकों की कोई आवश्यकता नहीं है। चलो अब उठो, यहां से जाओ, यहां कोई चाय नहीं है।
चंदन ने कुछ दिन मुखिया जी के यहाँ मजदूरी की, जिससे उसके पास कुछ पैसे इकट्ठा हो गई, जिससे चंदन में चाय बनाने के बर्तन खरीद लिए और गांव में एक अपनी दुकान रख ली, जिसमें वह चाय बनाने लगा। चंदन के हाथों की चाय में बहुत ही स्वाद था, इसलिए देखते ही देखते चंदन की दुकान चलने लगी। इधर अभिजीत की कड़वी बोली के कारण और खराब चाय के कारण अभिजीत की दुकान बिल्कुल भी नहीं चलती थी। एक दिन अभिजीत को पता चला कि चंदन ने तो नई दुकान रख ली है और चंदन की दुकान बहुत ही चलती है। फिर अभिजीत ने सोचा कि मेरी तो दुकान बंद ही हो जाएगी, इससे अच्छा तो मैं चंदन के साथ ही ठीक था। पैसे बंट जाते थे, लेकिन आते तो थे। अब तो हाथ में एक भी रुपया नहीं है, क्योंकि अब दुकान ही नहीं चलती। फिर अभिजीत चंदन को फिर से दुकान में लाने के लिए चला गया।
चंदन, मुझे माफ कर दे। चल, अपने बाबूजी की दुकान में वहीं दोनों भाई साथ मिलकर काम करेंगे। मुझे तेरे बिना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। चल चंदन, वहीं कभी लड़ाई नहीं करेंगे। चल, अपने घर चलते हैं, तेरे बिना वह दुकान अधूरी है।
नहीं भैया, अब मैं आपके पास कभी नहीं जाऊंगा। आपने मेरी बेइज्जती करके दुकान से निकाला था। अगर आप कह देते तो मैं दुकान अपने आप छोड़ देता, लेकिन आपने मुझ पर गलत इल्जाम लगाकर दुकान से बाहर निकाला था। अब आप ही रहिए उस दुकान में, मेरी दुकान तो यहाँ अच्छी चल रही है। अब मुझे यहाँ से कहीं जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप जाइए यहाँ से।
फिर अभिजीत चंदन की दुकान से अपने घर वापस आ गया और अभिजीत की दुकान चलना बिल्कुल भी बंद हो गई। दोस्तों, अभिजीत को अपने कर्म का फल मिल गया, क्योंकि उसने अपने छोटे भाई के साथ गलत किया था, इसलिए उसके साथ भी गलत हो गया। कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें।